Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं practice set seven of accountancy and book keeping, ठीक है, जो आपके एग्जाम में तीस नंबर का आने वाला है, ठीक है। आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे अबाउट कैश बुक, क्लियर। सिर्फ और सिर्फ कैश बुक के रिलेटेड हम लोग आज डिस्कस करेंगे। फाइनेंशियल ऑडिट का हम लोग कल सेशन लेंगे, ठीक है, क्योंकि यार इन दोनों को अगर समझाऊंगा तो काफ़ी लेंथी हो जाएगा, क्योंकि अभी आपको कैश बुक समझाना है, उसके वेरियस टाइप समझाना है, चार टाइप के इसके टाइप्स हैं, फिर उसके इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं, ठीक है, कौन सा अकाउंट है, कौन से बैलेंस आता है, डबल बैलेंस, क्रेडिट बैलेंस, ये सभी चीज़ें हम लोग आज सिर्फ और सिर्फ कैश बैलेंस की डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम लोग MCQs देखेंगे किसके, आपके कैश बुक के। क्लियर। फाइनेंशियल ऑडिट हम लोग कल करेंगे, तो आज करते हैं भाई हमारी कैश बुक। चलो स्टार्ट करते हैं। सेशन स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं भाई, पीपीटी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाती है फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पेमेंट नहीं है इसकी, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो इंस्टाग्राम पे आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे डेली करंट अफेयर्स के लिए, ठीक है, वहां पे डेली करंट अफेयर्स वहां डाल देते हैं हम लोग। कोई भी क्यूरी हो आपको या फिर कोई डाउट हो, आप यहाँ इस ईमेल पे भेज सकते हैं। क्लियर। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन, ठीक है। आज का जो सेशन हमारा रहने वाला है भाई वो है क्या, कैश बुक, ठीक है। कैश बुक चीज क्या है, उसके बाद various types of cash books, okay, cash books के वेरियस टाइप्स क्या होते हैं और उनके फॉर्मेट्स क्या होते हैं, वो चीजें हम लोग वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर। चलिए ये सब चीजें जानने से पहले देख लेते हैं कैश बुक है क्या चीज। सिंपल पीपीटी में आपको ये डेफिनेशंस मिल जाएगी, वो आप जाके देख लीजिएगा। अभी जो मैं आपको लेमैन लैंग्वेज में बताऊंगा वो आपने बस सुनते रहना है, ठीक है। पहली चीज, कैश बुक चीज क्या है। अब कोई भी बिजनेस ट्रांजैक्शन होगी, ठीक, क्या होगी, कोई भी जो बिजनेस होगा आपका, वो उसकी जो ट्रांजैक्शंस होती हैं वो हमेशा कितने टाइप की होंगी, दो टाइप की आपको देखने को मिलेंगी। एक होगी कैश पे, जो कि हर एक बिजनेसमैन चाहता है कैश में ही हो ट्रांजैक्शन उसकी। दूसरी होती है आपकी क्रेडिट पे, ठीक है। क्रेडिट माने उधार, ठीक है। क्रेडिट का क्या मतलब हो गया आपका, that is उधार, ठीक है। या तो आपका उधार पे लेन देन होगा या तो कैश से लेन देन होगा। चलिए अब जो भी लेन देन आपका कैश में हो, ठीक है, कैश प्लस बैंक, ये दोनों के लेन देन को हम लोग किस में ऐड करते हैं भाई, that is cash book में हम इसको रिकॉर्ड करते हैं। क्लियर। जो भी रिकॉर्ड हमारा कैश का और बैंक का हो, ठीक है, एक बार लिख लो शॉर्ट में, याद रखना इसको। जो आपकी कैश बुक होती है वो रिकॉर्ड करती है, it records, ठीक है, इनफ्लोज Okay, inflows and outflows, inflows and outflows, ठीक, किसका? Inflows and outflows of cash and bank. Cash और बैंक के इनफ्लोज एंड आउटफ्लोज, इनफ्लोज मतलब पैसा आना, आउटफ्लोज मतलब पैसा जाना। क्लियर? कैश बुक आपको पता चल गई क्या चीज है भाई ये। और जो कैश बुक है आपका, ये जर्नल और लेजर दोनों चीजों का ही काम करता है, जर्नल और लेजर दोनों का। अब जर्नल आपको बताया था मैंने, जर्नल में जो हम लोग एंट्री करते हैं उसको क्या बोलते हैं हम, जर्नलाइजिंग। तो लेजर में जो हम करते हैं उसको क्या बोलते हैं भाई, पोस्टिंग। क्लियर? याद रखना है आपने ये सब, ये सब हम लोग प्रीवियस लेक्चर्स में कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो लास्ट के लेक्चर जो हैं वो आप लोग जरूर देखिएगा। क्लियर? ये थी हमारी बेसिक मीनिंग ऑफ किसका, हमारे कैश बुक का, कि कैश बुक चीज क्या है। और याद रखना कैश बुक को ही हम लोग क्या बोलते हैं, dual book. Okay, dual book. Okay, journal को हम क्या बोलते हैं भाई, ओरिजिनल बुक। क्लियर? याद रखना है आपने। और लेजर को हम क्या बोलते हैं, principal book. Okay, principal book. ये सब चीजें आपको बेसिक कंसेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए। क्लियर? ठीक है, चलो नेक्स्ट फर्दर चलते हैं, फीचर्स आप लोग पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारे पास है टाइप्स ऑफ कैश बुक। कितने टाइप की कैश बुक आती है अपने पास भाई? चार टाइप की आती है। एक आती है single column book cash book, double column cash book, triple column cash book, petty cash cash book. पहली चीज सिंगल कॉलम कैश बुक कौन सी होती है? याद रखना इसमें सिर्फ और सिर्फ एक कॉलम होता है, वो भी सिर्फ कैश का। ठीक है, एक कॉलम जिस भी कैश बुक में होगा उसको हम लोग सिंगल कॉलम कैश बुक कहते हैं, और इसमें सिर्फ और सिर्फ कैश का कॉलम होता है। फॉर्मेट बताऊंगा तब आप लोग समझ जाओगे अच्छे से। नेक्स्ट आपके पास आता है डबल कॉलम कैश बुक। तो इसमें आपके पास दो कॉलम्स होते हैं, एक होता है आपके पास कैश का, दूसरा आता है आपके पास बैंक का। क्लियर? तो डबल कॉलम कैश बुक जिसमें दो कॉलम्स होते हैं, एक कैश का और एक बैंक का, उसको हम लोग डबल कॉलम कैश बुक कहते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट आ गया आपके पास ट्रिपल कॉलम कैश बुक। कौन सा आ गया जी? जिसमें आपको तीन कॉलम देखने को मिलते हैं, एक कैश, ठीक है, डिस्काउंट, ओके, देन आपको बैंक, ये तीन आपको कॉलम्स देखने को मिलते हैं। अब जो ये डिस्काउंट है, याद रखना हमेशा के हमेशा के लिए याद रखना, कैश बुक में डिस्काउंट जो आपको देखने को मिलेगा वो ऑलवेज शोन होगा कैश डिस्काउंट। जो भी कैश डिस्काउंट होगा खाली वही शो होगा जो आपको ट्रेड ट्रेड डिस्काउंट होता है। ओके, एक आपके पास ट्रेड डिस्काउंट होता है तो ट्रेड डिस्काउंट हम शो नहीं करते कैश बुक में। क्लियर भाई? ये तीन चीजें समझ आ गई, टेंशन नहीं लेनी है, अभी हम लोग फॉर्मेट में समझेंगे तब आप इजीली समझ जाओगे तीनों के तीनों को क्या चीज है क्या चीजें नहीं है। एंड मेन थिंग इज जो कैश बुक होती है आपकी, ये कौन सा रूल फॉलो करती है जब आप एंट्री करते हो, तो cash book always follow the rule of real account. ठीक है, रूल ऑफ रियल अकाउंट। तो क्यों? क्योंकि कैश क्या चीज है हमारे पास, कैश क्या है हमारी ये? ये हमारे पास एसेट है। क्या है? एसेट, ठीक है। तो एसेट में हम लोग को क्या कौन सा लगता है? रियल अकाउंट। रियल अकाउंट क्या बोलता है भाई साहब? Debit what comes in, credit what goes out. तो यहाँ पे आप लोग हमेशा डेबिट करोगे किसको? इनफ्लो को जो आ रहा है, और क्रेडिट करोगे किसको आप लोग? आउटफ्लो को, ठीक है, आउटफ्लो को। तो डेबिट को हम लोग क्या कहेंगे भाई यहाँ पे? रिसीट्स, ओके, रिसीट्स, ओके। और क्रेडिट जो हो गया आपके पास वो हो गई आपकी पेमेंट्स। क्लियर है भाई, यहां तक का कोई डाउट? ठीक है। तो ये थे हमारे क्या तीन, अ, सिंगल कॉलम, डबल कॉलम और triple column cash books. Next आपके पास आ जाती है भाई कौन सी? पैटी कॉलम कैश बुक। अब पैटी कॉलम, कॉलम कैश बुक कौन सी होती है भाई? सिंपल है ये पैटी कॉलम कैश बुक। पैटी क्या चीज होती है? पैटी का मतलब क्या होता है? स्मॉल, मतलब कि जो छोटे से खर्चे, स्मॉल एक्सपेंसेस, आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं। जो भी बिजनेस के छोटे मोटे एक्सपेंस होंगे, जैसे कि आपका चाय का खर्चा है स्टाफ का, स्नैक्स का खर्चा है स्टाफ का, किसी, अ, क्लाइंट को लंच करवा दिया, वो सब खर्चे कहाँ पे आते हैं? पैटी कैश बुक में, और पैटी कैशियर इसको बनाता है। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट टर्म आती है जो आपको याद रखनी है भाई, तो वो कौन सी टर्म होती है भाई? इम्प्रेस्ड सिस्टम, ठीक है, कौन सा? इम्प्रेस्ड सिस्टम। तो इम्प्रेस्ड सिस्टम क्या चीज है सर? ठीक है, ये बताता हूं मैं आपको भाई। इम्प्रेस्ड सिस्टम में क्या होता है, वन सेकंड, ठीक है भाई। इम्प्रेस्ड सिस्टम में क्या होता है, आपके पास एक होता है आपका हेड कैशियर, ठीक है, कौन होता है? हेड कैशियर, ये हो गया आपका वाई, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास आ गया पैटी कैशियर, ठीक है, जो पैटी कैशियर जो आपके छोटे मोटे खर्चे दिखता है आपकी बिजनेस के, ठीक है, ये आ गया वाई आपका, ठीक है। हेड कैशियर ने क्या बोला, इसको बोला ले भाई तू एडवांस में रख कितने, पाँच सौ रुपये किसके लिए, आपने एक्सपेंस के लिए, छोटे मोटे जो खर्चे हो रहे हैं उसके लिए तू पाँच सौ रुपया एडवांस में मेरे से लेके रख ले, ठीक है। इसने बोला ठीक है भाई, तो इसने स्पेंड किए पूरे मंथ में कितना, चार सौ रुपया, इसके पास बैलेंस कितना रह गया भाई, सौ रुपया इसके पास बैलेंस रह गया। अब हेड कैशियर ने जब देखा भाई इसने कितना किया स्पेंड, चार सौ रुपया स्पेंड कर दिया, तो अब हेड कैशियर क्या करेगा, इसको दोबारा से वो चार सौ रुपया और दे देगा, रीइम्बर्स्ड कर देगा इसको चार सौ रुपया, ताकि इसका जो बैलेंस है वो दोबारा से पांच सौ हो जाए, ठीक है। सिंपल है, यही है आपका इम्प्रेस्ड सिस्टम, ठीक है, इम्प्रेस्ड सिस्टम, ठीक है। यहां तक कोई डाउट तो आप लोग बताइए भाई। चलो फर्दर देखते हैं अब हम लोग फॉर्मेट, ठीक है, क्या चल डिस्कस करते हैं अब हम लोग भाई फॉर्मेट। आ जाओ, यस, पहले हम लोग डिस्कस करेंगे भाई किसका format, that is single column book. Okay, जिसमें सिंगल कॉलम का मैंने क्या बोला था, किसका क्या कॉलम होता है इसमें, सिर्फ और सिर्फ कैश का कॉलम होता है, सिर्फ और सिर्फ एक ही आपको कॉलम देखने को मिलता है कैश बुक में। क्लियर भाई। नेक्स्ट, अब इसका फॉर्मेट क्या होता है, पहले आपको क्या करना है भाई, आपके पास आएगा डेट, ओके, नेक्स्ट आपके पास आएगा पर्टिकुलर्स, ठीक, उसके बाद आपके पास आएगा लेजर फोलियो, उसके बाद आपके पास आएगा वाउचर नंबर, देन आपके पास आ जाएगा कैश। ओके, यहाँ पे दो छोटे छोटे कॉलम्स आते हैं, याद रखना है आपने ये। Then again date, particulars, ledger folio, voucher number and cash. ठीक, ये आ गया क्या आपका भाई format of single cash, single column cash book. Single column cash book में सिर्फ एक फॉर्मेट कॉलम आपको देखने को मिलता है, दैट इज कैश। ठीक है, डेट आपको पता है, डेट आएगी, पर्टिकुलर्स यहाँ पे हमेशा टू वाले साइड है, ये डेबिट साइड है आपका, ठीक है, जो रिसीट्स, ओके, देन यहाँ पे आपका क्रेडिट साइड है जो आपके पेमेंट्स। क्लियर, याद रखना है आपको ये, आपका हमेशा डेबिट साइड जो है वो टू से आपको फॉलो करना है, और जो क्रेडिट साइड है आपका ये हमेशा बाय से आपने फॉलो करना है। और हमेशा कैश बुक पे ऑलवेज याद रखना, ये चीज लिख लो, ऑलवेज डेबिट बैलेंस ही होगा यहाँ पे। ठीक है, क्या होगा, डेबिट बैलेंस ही होगा, मतलब कि डेबिट साइड का बैलेंस हमेशा ज्यादा होगा किसमें, आपके इसमें, दैट इज कैश बुक में। क्लियर, कैश बुक में। ठीक, समझ आई। अब नेक्स्ट चीज, सिंगल कॉलम कैश बुक में एक चीज जो इंपॉर्टेंट आपने और याद रखनी है, वो क्या याद रखनी है भाई, इसमें आपने हमेशा इग्नोर करनी है कौन सी दो ट्रांजैक्शंस, एक तो आपको बैंक ट्रांजैक्शन, ठीक है, क्योंकि यहाँ बैंक का कॉलम नहीं है, और आपको क्रेडिट ट्रांजैक्शंस, ये दो टाइप की ट्रांजैक्शंस आपको हमेशा इग्नोर करनी है सिंगल कॉलम कैश बुक में। ठीक है, double column triple column cash book में तो आपको देखने को मिलती ही है, आपका कैश भी, बैंक भी, और उसके बाद डिस्काउंट भी। तो ये आपको तीन चीजें याद रखनी है। एक क्या भाई, डेबिट बैलेंस हमेशा शो करेगा, और दूसरा बैंक, तीसरा क्रेडिट, ये इग्नोर करना है आपने सिंगल कॉलम कैश बुक में। ठीक है, डबल कॉलम कैश बुक में क्या होगा, कैश का है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ कैश का कॉलम था, ठीक, तो यहाँ पे अब आपने क्या करना है, एक छोटा सा कॉलम साथ में और हो जाएगा आपका। क्लियर, कैश बैंक, ठीक है, कैश और बैंक का कॉलम ऐड हो जाएगा। क्रेडिट साइड में भी कैश और बैंक का कॉलम ऐड हो जाएगा आपके पास। नेक्स्ट जब आप लोगों ने और क्या करना है, ट्रिपल कॉलम में तो आपका एक कॉलम यहाँ पे और ऐड हो जाएगा, that is a discount column. ठीक है भाई, single column, double column, triple column में मैंने आपको बता दिया, फॉर्मेट आपने समझ लिया क्या होता है, कैसे होता है। जब हम अभी फर्दर MCQs देखेंगे, MCQs के थ्रू प्रैक्टिस करेंगे तो आपको सारी चीजें वन बाय वन क्लियर होती जाएंगी। क्लियर भाई? ओके, ठीक है, समझ आ गया आपको। सिंगल कॉलम कैश बुक हमने अभी देख लिया क्या था। Single single column cash book में हम क्या करते हैं भाई, ठीक है, इसमें एक ही कॉलम होता है, किसका, कैश का। क्लियर, ठीक है। डबल कॉलम कैश बुक, इसमें दो दो कॉलम्स होते हैं, एक कैश का, दूसरा बैंक का। ठीक है, तीसरा हमने क्या चीज देखी, ट्रिपल कॉलम कैश बुक, इसमें क्या चीज होती है, तीन कॉलम्स होते हैं, कैश की होती है, डिस्काउंट होता है और उसके बाद हम लोग बैंक कॉलम होता है। ठीक है, हमने डिस्काउंट में देखा था, क्या चीज देखी थी डिस्काउंट, कि भाई जो डिस्काउंट होगा इसमें हम लोग हमेशा कैश डिस्काउंट लेंगे और यहाँ पे ट्रेड डिस्काउंट नहीं आएगा, कभी भी ट्रेड डिस्काउंट नहीं आएगा। ठीक है, और डिस्काउंट जो है ये हमेशा दो टाइप का होगा आपको। ठीक है, कौन कौन सा है, एक डिस्काउंट आपका जो आएगा अलाउड, ठीक है, एक डिस्काउंट आपका आएगा रिसीव्ड। ठीक है, अब रिसीव्ड और अलाउड, अलाउड मतलब आपने किसी को डिस्काउंट दिया तो वो क्या है, आपका खर्चा हो जाएगा, वो आपका एक्सपेंस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक्सपेंस हो जाएगा आपका। तो रिसीव्ड मतलब वो आपने कहीं से डिस्काउंट लिया तो ये आपकी इनकम हो जाएगी। ठीक है, ये क्या हो जाएगी, आपकी इनकम हो जाएगी। तो एक्सपेंस आपका कहां पे आएगा भाई, तो ये आपका आएगा डेबिट साइड में। क्लियर है, और इनकम आपकी कहां से आएगी भाई, that is a credit side में। ठीक है, डिस्काउंट कैश बुक डन, हमने देखी पेटी कैश बुक, उसमें हमने इम्प्रेस्ड सिस्टम देखा कि क्या चीज है भाई, समझ आई क्या चीज है आपके पास ये single column, double column, triple column, petty cash book, ये सभी सभी चीजें आपको पीपीटी में मिल जाएगी। तो ये चीजें एक बार रीड आउट, ये जो ऑडिटिंग है ये हम लोग कल करेंगे क्योंकि भाई अभी MCQs भी करने हैं पंद्रह बीस, तो काफी लंबी हो जाएगी हमारी फिर वीडियो। ठीक है, अब करते हैं हमारे MCQs। ठीक है, पहला क्वेश्चन देखो भाई, which of the following statement is true about balance in petty cash book. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है जो बैलेंस होता है पेटी कैश बुक में। It is a liability, it is a asset, it is an expense, it is the of the above, it is none of the above. तो जो पेटी कैश बुक का अकाउंट होता है वो क्या होता है, एसेट होती है हमारी, एक्सपेंस होता है या लाइबिलिटी होती है। यस, तो भाई वो हमारी क्या होती है, एसेट होती है। Clear, it is an asset, हमारी वो एसेट होती है। क्लियर, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। Question second, what is the primary purpose of cash book. Cash book का प्राइमरी पर्पस क्या होता है? It records receipts and payments of cash. Okay ji.
It records payments of cash, okay ji. It records receipts of cash, okay. It helps in compute the profit and loss of a business. तो भाई अभी कैश बुक हमने क्या देखा था, इसका प्राइमरी पर्पस क्या होता है हमारे पास, रिसिप्ट्स एंड पेमेंट्स जो है कैश की वो अपनी रिकॉर्ड करती है, तो दैट्स वाई ऑप्शन ए हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of the following is not a part of a cash and cash equivalents in cash book. Cash और कैश इक्विवेलेंट्स के बराबर इनमें से कौन सा नहीं होता? स्पेशल इन्वेस्टमेंट नहीं होती, चेक्स नहीं होते, मनी ऑर्डर्स नहीं होते या कॉइन्स नहीं होते। यस, तो कौन सा इसका पार्ट नहीं होता आपकी कैश बुक में कैश इक्विवेलेंट? तो भाई स्पेशल इन्वेस्टमेंट्स जो होती हैं वो नहीं होते हमारे इसमें पार्ट। क्लियर। नेक्स्ट आ जाओ, a cash book serves the following purpose. Cash book ये इनमें से कौन सा पर्पस सर्व करती है? It works as a ledger account, okay. It works as a book of original entry as well as ledger account, okay. It works as the book of original entry, none of the above. अभी हमने ऊपर देखा था ये, अ, कैश बुक जो हमारी ये भाई as a journal and ledger दोनों के काम करती है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा correct answer. It works as a book of original entry as well as a ledger account. Clear. चलिए नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following statements about cash is correct. Cash, uh, book के रिलेटेड यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट सही है? The business activities involve regular cash transactions, okay ji. Cash is a current asset that can meet the immediate obligations of a business, okay ji. Cash is universally accepted as a mode of payment, बिल्कुल सही है, तो सभी के सभी आपके पास हो जाएंगे ये यहाँ पे क्या करेक्ट आंसर, तो ऑप्शन डी है आपका सही जवाब, ठीक है भाई। चलिए क्वेश्चन सिक्स्थ पे आ जाओ भाई, which of the following cash books is similar to cash account. इनमें से कौन सी कैश बुक जो है वो कैश अकाउंट के सिमिलर रहती है? Double column cash book, triple column cash book, petty cash book या फिर, अ, single column cash book. Yes, तो कौन से प्रकार की कैश बुक जो है वो आपकी कैश अकाउंट के, कैश अकाउंट के सिमिलर रहती है, कैश अकाउंट जैसी ही होती है, तो वो है आपके पास भाई single column cash book, single column cash book. Clear. चलिए, the credit side of a cash book is, credit side जो होती है वो कैश बुक की क्या होती है? लॉस साइड, रिसिप्ट साइड आपको पता है डेबिट साइड होती है, प्रॉफिट साइड या पेमेंट साइड, तो यस क्रेडिट साइड हमेशा आपकी पेमेंट साइड होती है। Clear, payment side, option D हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question eighth, once you add bank column to both sides of a single cash book it becomes a, yes single cash book के दोनों साइड आप लोग जब क्या कौन सा नया कॉलम ऐड कर दो, बैंक, ठीक है, तो वो क्या बन जाएगा आपके पास भाई, डबल कॉलम, अ, बन जाएगी। क्या बन जाएगी, डबल कॉलम। अब इन्होंने बोला होता बैंक के साथ साथ डिस्काउंट ऐड कर देते तो, तो हमारे पास क्या बन जाता ये, अ, ट्रिपल कॉलम, ठीक है, ट्रिपल कॉलम कैश बुक बन जाती। तो, अ, ऑप्शन बी है आपका करेक्ट आंसर। तो ये क्या बन जाएगी आपकी double column cash book, double column cash book. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, in a three column cash book the dash column is not balanced. इनमें से कौन सा कॉलम है जो बैलेंस नहीं होता? Discount column, cash column, bank column या none of the above. Yes, तो इनमें से कौन सा कॉलम बैलेंस नहीं होता आपको? तो भाई ये आपको पता है डिस्काउंट कॉलम जो है ये बैलेंस नहीं होता। और डिस्काउंट में मैंने आपको ऊपर बताया था हमेशा क्या होता है डिस्काउंट में, हम लोग कैश डिस्काउंट ही रिकॉर्ड करते हैं। क्लियर, कैश डिस्काउंट और ट्रेड डिस्काउंट इसमें नहीं आता, ये याद रखना, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। ये चीज़ें आपने याद रखनी है। तो डिस्काउंट आपके पास मैंने बताया था दो टाइप के आते हैं, एक डिस्काउंट अलाउड होता है और एक डिस्काउंट रिसीव्ड होता है, ठीक है। ओके, एक डिस्काउंट अलाउड और एक रिसीव्ड। अलाउड वाला मतलब आपने किसी को दिया तो ये आपको एक्सपेंस हो गया जो आप लोगों ने डेबिट साइड रिकॉर्ड करना होता है। रिसीव्ड मतलब ये आपकी इनकम हो गई, ओके, और ये क्रेडिट साइड में आप नोट करते हैं। क्लियर भाई? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question tenth. In a cash book a contra entry involves, contra entry क्या इन्वॉल्व करती है? कैश अकाउंट और बैंक अकाउंट, कैश अकाउंट और sales account, cash account and discount, discount account, bank account and discount account. Yes, contra entry, contra entry होती क्या चीज़ है भाई, आपको पता है, ये चीज़ हमने लास्ट लेक्चर्स में देखी थी। कॉन्ट्रा एंट्री वो होती है जो भी एंट्री आपके, आ, कोई भी दो अकाउंट्स में इन्वॉल्व हो, ठीक है, दो अकाउंट्स में जब भी कोई भी एंट्री इन्वॉल्व होगी उनको हम लोग क्या कहते हैं, कॉन्ट्रा एंट्री, ठीक है, कॉन्ट्रा एंट्री। तो यस, क्वेश्चन टेंथ का क्या है आंसर बताइए। तो भाई कॉन्ट्रा एंट्री जो होती है वो इन्वॉल्व करती है हमेशा कैश अकाउंट और bank account, cash account and bank account. Clear, option A हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। In cash book contra entry is recorded on the, contra entry जो है वो कैश बुक में किस साइड रिकॉर्ड की जाती है? Debit side, credit side of cash book, debit side of cash book, credit side of cash book, not recorded in the cash book. तो कॉन्ट्रा एंट्री जो अभी हमने देखा कैश अकाउंट और बैंक अकाउंट में होती है आपके, ठीक है। तो अब ये इन्होंने बोला भाई ये तो ठीक है, मान लिया किस अकाउंट में कौन से दो अकाउंट इन्वॉल्व होंगे, ठीक है जी। अब ये बोल रहे हैं ये बताओ हमें किस साइड में आप इसकी एंट्री करते हो, डेबिट साइड करते हो, क्रेडिट साइड करते हो, या फिर दोनों साइड करते हो, या फिर कैश बुक में रिकॉर्ड ही नहीं करते। यस बताओ। तो जो कॉन्ट्रा एंट्री होती है ये आपकी भाई डेबिट और क्रेडिट साइड दोनों में ही, क्योंकि बोथ साइड इन्वॉल्व होंगे तो ये दोनों में ही एंट्री इसकी रिकॉर्ड की जाती है। क्लियर, चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व पे। The transaction that does not affect a cash book is, ये कौन सी ट्रांजैक्शन है जो कैश बुक को इफेक्ट नहीं करती? Cheque received from mister B and deposited in the bank, okay. Depreciation expense recorded for the year, okay. Mobile charges paid from the online company's bank account, okay. Cash paid to creditors for goods purchased from them. तो इनमें से कौन सी एंट्री जो है, ये ट्रांजैक्शन कौन सी है इसमें से जो आपकी कैश बुक में इफेक्ट नहीं डालेगी कोई भी, तो वो है आपके पास भाई डेप्रिसिएशन एक्सपेंस जो रिकॉर्ड की जाती है साल की, ठीक है, depreciation expense.
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। Which one of the following transaction will be recorded in the cash book as a contra entry? ठीक है, इनमें से कौन सी ट्रांजैक्शन है जो रिकॉर्ड की जाएगी कैश बुक में कॉन्ट्रा एंट्री के तौर पर? Cash is withdrawn from the bank for office use, okay, cash is deposited in company's bank account, okay, check that has that was received earlier in earlier is deposited to the company's bank account, या फिर इन ऑल ऑफ the above, या सभी की सभी यहाँ पे कॉन्ट्रा एंट्रीज आपको, अ, ट्रांजैक्शन, अ, शो करती हैं। तो यस बताइए क्वेश्चन 13 का आंसर। यस जल्दी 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 दीजिए आंसर। तो इट्स ऑप्शन डी, सारी की सारी आपको कॉन्ट्रा एंट्रीज ये जो दी गई हैं, ठीक है, ये दो से ज्यादा अकाउंट्स में आपको शो होंगी। क्लियर? चलिए नेक्स्ट आ जाओ क्वेश्चन 14 पे भाई। Cash book record that records minor expenses of a business on day to day basis is a dash, petty cash book, general cash book, extra cash book या एडिशनल कैश बुक। तो भाई ये आप लोग कमेंट करके मुझे बताएँगे, ठीक है। जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं आप लोगों ने कमेंट करना है क्वेश्चन 14 ऐसे, देन आपका जो आंसर होगा ए बी सी डी वो आप लोग कमेंट करेंगे। क्लियर? क्वेश्चन 14 ए बी सी डी जो भी होगा आपका, आप लोग मुझे कमेंट में इसका आंसर देंगे। हमने बहुत अच्छे से ऊपर डिस्कस करा था, ठीक है भाई। चलिए move to next question, question fifteenth पे आ जाओ भाई। फिफ्टींथ क्वेश्चन क्या कह रहा है? The person who is responsible for recording transaction in petty cash book is a, जो भी पर्सन आपका पेटी कैश बुक में ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करता है वो कौन होता है? Counter cashier, general cashier, additional cashier या पेटी कैशियर। अभी मैंने आपको जब ऊपर लेक्चर दिया था तो वहां पे मैंने आपको क्या समझाई थी कि, आ, एक हेड कैशियर था, पेटी कैशियर को पैसे देता है महीने के बेसिस पे 500, फिर उस वो 400 स्पेंड करता है, 100 बचता है। तो जो हेड कैशियर है वो दिखता है इसके पास 100 बैलेंस है, 400 इसने इन, जो इसने, आ, क्या किया स्पेंड कर दिए, उतने और दे के उसको बैलेंस करता है। उसको हमने क्या कहा था? That is imprest system. क्या कहा था? इम्प्रेस्ड सिस्टम। अच्छे से समझा था हमने एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। तो हमारी जो पेटी कैश बुक होती है ये जो हमारी कंपनी के स्मॉल बिजनेस के छोटे-छोटे खर्चे होते हैं तो उसको हम लोग रिकॉर्ड करते हैं किसमें भाई? That is in, uh, petty cash book. तो पेटी कैश बुक के रिकॉर्ड करने के पीछे कौन बंदा होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं पेटी कैशियर, ठीक है, पेटी कैशियर, ठीक है भाई। तो पेटी कैश बुक जो है ये हमारा फोर्थ टाइप ऑफ है किसका? कैश बुक का। कैश बुक का फोर्थ टाइप ऑफ अकाउंट है। पहले तीन कौन कौन से थे? Single column cash book, double column cash book, triple column cash book. Next आपके पास आता है ये that is petty cash book, petty cash book जिसमें हम लोग छोटे मोटे अपने कंपनी के खर्चे एड ऑन करते हैं। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा that is answer is D, ठीक है भाई। तो ये था हमारा आज का session on कैश बुक, ठीक है। तो कल हम लोग डिस्कस करेंगे भाई क्या, ऑन फाइनेंशियल ऑडिट अच्छे से, क्यों थोड़ा वो लेंथी टॉपिक था यार, अभी करते तो एक डेढ़ घंटे का लेक्चर हो जाता, दैट्स वाई मैंने सोचा कैश बुक आपको अलग समझा देता हूँ और कल आपको फाइनेंशियल ऑडिट अलग से समझा दूंगा, ठीक है ना। तो आज हमने क्या चीज़ें देखी भाई, थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। पहली चीज़ हमने क्या देखी, कैश बुक क्या चीज़ है, ठीक है, कैश बुक क्या क्या रिकॉर्ड करता है आपके पास, ठीक है। उसके बाद हमने मेन चीज़ क्या देखी, टाइप्स देखे इसके, ठीक, टाइप्स कितने टाइप के हमने देखे भाई, single, double, triple and last one is petty cash book, ठीक है, पेटी कैश बुक। अब इंपॉर्टेंट चीजें जो आपको याद रखनी है दोबारा से, डेबिट साइड रिसिप्ट्स, ओके, याद रखना ये सब चीजें, clear, credit side payments, okay, ठीक है भाई। और बैंक कॉलम जो होगा कैश बुक का, याद रखना ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो आपका बैंक कॉलम होगा, ठीक है, कैश बुक में जो आपका बैंक कॉलम होता है ये आपका डबल डबल एंट्री सिस्टम और ट्रिपल कॉलम से एंट्री सिस्टम में आपको देखने को मिलता है बैंक कॉलम। इसका जो बैलेंस है वो आपका डेबिट भी हो सकता है, ठीक है, और क्रेडिट बैलेंस भी हो सकता है, क्लियर, क्रेडिट बैलेंस भी हो सकता है और डेबिट बैलेंस भी हो सकता है, जैसे आपको पता है ओवरड्राफ्ट हो जाए जब, ठीक है, ओवरड्राफ्ट जब हो जाए, तो ये आपने पॉइंट याद रखना है। और डिस्काउंट में मैंने आपको बता दिया था कि कैश डिस्काउंट ही आ, होता है, ट्रेड डिस्काउंट नहीं होता। कैंट, ओ हाँ, मेन चीज, यस, एक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये आपको पता होना चाहिए कॉन्ट्रा एंट्री का भाई, क्लियर, कौन सा पॉइंट है, that is contra entry, contra entry. एक चीज, कॉन्ट्रा एंट्री क्या दो अकाउंट इन्वॉल्व करती है, तो हमेशा याद रखना कॉन्ट्रा एंट्री जो है ये हमेशा शो होगी कहां पे, डबल या ट्रिपल, ओके, डबल या ट्रिपल कॉलम कैश बुक में, कॉलम कैश बुक, ठीक है। सिंगल कॉलम कैश बुक में एक ही कॉलम होता है तो वहां पे कॉन्ट्रा एंट्री हो ही नहीं सकती, तो ये कॉन्ट्रा एंट्री हमेशा कहां शो होगी, याद रखना डबल और ट्रिपल कॉलम कैश बुक में भाई, क्लियर, ठीक है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर भाई on that is cash book, ठीक है। कैश बुक हमने अच्छे से विस्तार में समझा है, पीपीटी इसकी आपको कल मिल जाएगी फाइनेंशियल ऑडिट के लेक्चर के बाद, ठीक है। तो ये था हमारा आज का सेशन, I hope so आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब करके जाइएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले सेशन में, पढ़ते रहो, खुश रहो, God bless you, keep learning, keep sharing.